Hello friends, welcome back to our channel. Gulab jamun, मिठाई, चॉकलेट, डोनट्स, पेस्ट्रीज, इन सब का नाम सुनते ही मुंह में पानी आ जाता है। मीठा खाना लगभग हर किसी को पसंद होता है, मगर क्या आप जानते हैं कि ज़्यादा मीठा खाने से आपकी याददाश्त कमज़ोर हो सकती है और आपको ब्रेन से जुड़ी और भी दिक्कतें हो सकती हैं। दरअसल जब आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो आपके ब्लड यानी खून में शुगर की मात्रा बढ़ जाती है। खून में शुगर घुली होने की वजह से ये ब्रेन के काम में थोड़ी सी रुकावट बनती है और उसको कमज़ोर कर सकती हैं। अगर आपको रोज़ाना ज़्यादा मीठा खाने की आदत है तो लंबे समय में यानी आगे जाके आपको ब्रेन से जुड़ी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, जिसका सबसे पहला असर आपकी याददाश्त पर पड़ता है। चीनी दिमाग की कार्य क्षमता को भी अफेक्ट कर सकती है। इसको बहुत ज़्यादा खाने से आपको ब्रेन फॉग, आपको चिंता, सर दर्द, लो एनर्जी, चक्कर आना, चिड़चिड़ापन और क्रेविंग जैसी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। और इसके अलावा अगर लंबे टाइम तक आपको किसी चीज़ को समझने में दिक्कत हो रही है या आपको याददाश्त में कमी हो रही है तो ये सब भी ज़्यादा चीनी खाने की वजह से होता है। इसके अलावा चीनी डिप्रेशन को भी बढ़ा सकती है। देखिए, चीनी दो टाइप की होती है। पहली सिंपल शुगर जो कि सब्जियों, फलों और नट्स में पाई जाती है, और दूसरी होती है प्रोसेस शुगर जो कि हाई कैलोरी वाली होती है, जैसे कि चॉकलेट्स, कोल्ड ड्रिंक्स और काफ़ी सारे प्रोसेस्ड फूड। सिंपल शुगर जो अन्य विटामिन होते हैं या फाइबर होते हैं उनकी पूरक होती है, इसीलिए शरीर इसे एब्जॉर्ब करने में थोड़ा टाइम लेता है। आपके शरीर में जब ये शुगर जाती है तो ये कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में तोड़ देती है और फिर आपकी बॉडी को ये एनर्जी देती है। लेकिन जब आप बहुत ज़्यादा शुगर खाते हैं, बहुत ज़्यादा जो हाई कैलोरी वाली शुगर खाते हैं, इससे आपकी बॉडी में ज़्यादा ऊर्जा होती है, जिससे आपको धीरे-धीरे मीठे की लत लग जाती है। क्योंकि जब आप कम मीठा खाते हैं ना तो आपको कमज़ोरी महसूस होगी और जिससे आपके अंदर मीठे की क्रेविंग पैदा होती है। तो अगर आप ज़्यादा मीठा खाते हैं और एकदम से आप मीठा खाना बंद कर देते हैं तो आप खुद फील करेंगे कि आपको कमज़ोरी सी फील होने लग जाती है। तो एक तरह की लत आपकी बॉडी को लग जाती है इस तरह का मीठा खाने से। नेक्स्ट क्या होता है, देखिए जब आप चीनी खाते हैं ना तो आपके ब्रेन में डोपामाइन का लेवल धीरे-धीरे बढ़ने लगता है, जिससे कि आपको मूड स्विंग्स होते हैं, आपको एंग्जाइटी होती है, आप चिड़चिड़े हो जाते हैं। वहीं जब आप बहुत ज़्यादा अमाउंट में मीठी चीज़ों का खाना शुरू करते हैं तो आपका शरीर जो है कुछ टाइम तक आपकी बॉडी में अलग-अलग चेंजेस करने लग जाता है, जिससे कि आपके शुगर खाने की क्रेविंग और तेज़ी से बढ़ने लग जाती है। और अगर आपको मीठा खाने को नहीं मिल पा रहा है तो आप चिड़चिड़े हो जाते हैं, आप सीरियस हो जाते हैं, आपको एंग्जाइटी फील होने लग जाती है। इसीलिए मीठा खाइए पर ज़रूरत से ज़्यादा मत खाइए, यानी कि आपको मीठे की लत नहीं होनी चाहिए।
और इसके अलावा ज़्यादा मीठा खाने से आपको डायबिटीज़ होने का खतरा हो सकता है, आपका वज़न ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ सकता है। तो आपको शुरुआत से ही इन चीज़ों का ध्यान रखने की ज़रूरत है। चीनी एक तरह की लत बन सकती है अगर आप इसको ज़रूरत से ज़्यादा खाते हैं तो। तो जितना हो सके नेचुरल शुगर्स खाइए, जो फास्ट फूड, प्रोसेस्ड फूड, ये कोल्ड ड्रिंक वगैरह जो है, इनको आप जितना कम हो सके उतना कम लें, वरना ये आपकी बॉडी को बहुत ही ज़्यादा अफेक्ट कर सकती हैं। और फ्रेंड्स, कभी-कभी मीठा खाना जब आप छोड़ देते हैं ना, तो आपको कुछ लक्षण भी दिख सकते हैं, जैसे कि मीठा खाने का ज़्यादा मन करता है, आपको बेचैनी सी महसूस होती है, आपको दाने या मुहासे, पिंपल्स वगैरह हो सकते हैं, आपकी भूख बढ़ सकती है या कम भी हो सकती है। इसीलिए जब भी आप चीनी खाना कम करें तो धीरे-धीरे करके इसको आपको कम करना है। आपको रिफाइंड शुगर जितना हो सके कम खाना है। जितनी भी नेचुरल चीज़ें होती हैं जैसे कि शहद, गुड़ और फ्रूट्स वगैरह जो है, इनको आपको इस्तेमाल करना है। हो सकता है कि शुरुआत में दिमाग इस बदलाव को ना अपनाए, लेकिन जैसे जैसे टाइम जाता रहेगा वैसे वैसे ही आपकी लत जो है, जो आपकी आदत है मीठा ज़्यादा खाने की, ये छूट जाएगी। तो आशा करते हैं आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। आप हमसे कमेंट बॉक्स में भी शेयर कीजिए कि क्या आपको भी ज़्यादा मीठा खाने की आदत है। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.